सो हेलो एवरीवन, ये आज का पांचवा video है और पांचवें video में आपका स्वागत है। ये चार वीडियोस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, दो न्यूज़ वाले video है, ये एक नॉलेज पर्पस का video है एंड ये भी एक न्यूज़ वाला video है। सो इन चारों वीडियोस का लिंक आपको आई बटन पे एक के बाद एक मिल रहा होगा, सो डेफिनेटली आप उन वीडियोस को जा करके देख सकते हो। इसके साथ ही video के एंड स्क्रीन में भी आपको ये वीडियोस के कार्ड मिल जाएंगे, सो वहाँ से भी आप डायरेक्टली जंप कर सकते हो। सो video को एंड तक देख लो एंड उसके बाद guys directly jump करके वीडियोज़ को देख लेना। तो स्टार्ट करते हैं video को, लेकिन उससे पहले subscribe कर लेना अगर आपको इसी तरह के latest updates and इसी तरह के न्यूज़ वीडियोस के साथ कुछ नॉलेज भी चाहिए, तो मतलब इस तरह का कुछ नॉलेज वाला video चाहिए, सो डेफिनेटली subscribe करके bell icon press करके ऑल पे सेट कर देना। स्टार्ट करते हैं। तो आज हम किसके बारे में बात करने वाले हैं? आज जो है कि इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमारे सामने आ रहा है, वो न्यूज़ क्या है? तो वो न्यूज़ है टेस्ला से रिलेटेड। अब ये टेस्ला से रिलेटेड क्या न्यूज़ है, तो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे आप देखो, सीनियर टेस्ला एग्जीक्यूटिव्स, ठीक है, likely to visit India this week to meet government officials report. अब ये रिपोर्ट मतलब क्या है? मतलब रिपोर्ट, रिपोर्ट से ये न्यूज़ आ रही है, कोई स्पेसिफिक ये कंफर्म न्यूज़ नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि ये एक, अ, मतलब सही न्यूज़ ही है और ये होने ही वाला है। अ, इसलिए आप यहाँ पे देख सकते हो लाइकली लिखा हुआ है, is likely to visit, मतलब विजिट कर सकती है, करेगी नहीं करेगी वो उनका बात है और ये कंफर्म नहीं है अभी, इसी वजह से रिपोर्ट के द्वारा ये न्यूज़ लिखा जा रहा है। नहीं तो फिर बाद में रिपोर्ट अगर गलत हो गया ये न्यूज़, मान लो ऐसा कुछ हुआ ही नहीं, तो फिर जिसने पब्लिश किया उसको दोष जाएगा, इसलिए रिपोर्ट लिख दिया जाता है। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा रिपोर्ट का मतलब। अब ये रिपोर्ट के द्वारा है, मतलब कंफर्म न्यूज़ नहीं है, लेकिन ये हो सकता है लाइकली टू विजिट इंडिया। अब क्यों विजिट इंडिया करेंगे, मतलब क्यों इंडिया को विजिट करेंगे सीनियर, वो भी सीनियर टेस्ला के एग्जीक्यूटिव्स। तो यहाँ पे देख सकते हो, the visitors might include C suite executives and managers from Texas based Tesla supply chain production and business development teams, the report said. तो कौन-कौन आएंगे? सी सूट एग्जीक्यूटिव्स आएंगे, मैनेजर्स आएंगे फ्रॉम टेक्सास बेस्ड, मतलब टेक्सास में इनका जो टेस्ला का सप्लाई चेन है वहां से मैनेजर्स आएंगे, और production and business development team आएगा, मतलब जो प्रोडक्शन एंड बिजनेस डेवलपमेंट को देखता है जो टीम, वो टीम आएगा, ये सब आएंगे। अब ये क्यों आएंगे, तो यहाँ पे नीचे आप देख सकते हो, senior executives likely to visit this week to meet government officials. क्यों गवर्नमेंट ऑफिशियल्स से मिलने आएंगे, क्यों मिलने आएंगे? As the US based EV major pushes to diversify beyond China. अब यहाँ पे चाइना, आपको पता ही है टेस्ला जो है वो चाइना में अपना प्रोडक्शन करता है और सप्लाई चेन जो है वो सब चाइना में है। लेकिन यहाँ पे आपको पता है चाइना में जो कोविड के पॉलिसीज है वो बहुत स्ट्रिक्ट कोविड पॉलिसीज हो जाते हैं, एंड आपको पता भी होगा एप्पल को भी काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हुआ था इस चीज़ की वजह से। इसी वजह से जो है गाइस चाइना, अ, मतलब अगर टेस्ला सप्लाई चेन को चाइना तक ही सीमित रखती है और एक ही जगह पे रखती है तो फिर से वही प्रॉब्लम्स हो सकती है, क्योंकि आपको पता है इंडिया में कोविड तो क-, घट गया है, उतना नहीं है, बट चाइना में बहुत ज़्यादा कोविड हो गया था एंड इंडिया के ख़त्म होने के बाद भी चाइना में बहुत दिनों तक ये पॉलिसीज थी और को-, कोविड भी था ऑब्वियसली। तो यहाँ पे टेस्ला जो है इसको थोड़ा डाइवर्सिफाई करना चाहती है, और इन केस अगर चाइना को कोई प्रॉब्लम होता है तो टेस्ला के प्रोडक्शन को कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, इस चीज़ के लिए वो डाइवर्सिफाई कर रही है। अब आप ही सोचो चाइना में जो है, चाइना के बाद कौन सा ऐसा देश है जहाँ पे वो अपना जो है सप्लाई चेन या फिर आप कह सकते हो मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ये सब कुछ जो भी चीज़ है वो लगा सकती है, तो वो है इंडिया। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो लेबर कॉस्ट है, मतलब यहाँ पे जो लोग काम करेंगे, सर्विस देंगे, उसका जो कॉस्ट है वो कम है। और यहाँ पे साथ ही में आपको पता ही है एक डेवलपिंग कंट्री है तो ऑब्वियसली फ़ायदा तो होने ही वाला है। साथ में ईवी भी काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रहा है इंडिया में। तो यहाँ पे देख सकते हो the executives are scheduled to meet with government representative including those from the office of Prime Minister Narendra Modi to discuss local sourcing of components for Tesla models. ये ब्लूमबर्ग का रिपोर्ट है, रिपोर्टेड ब्लूमबर्ग। अब यहाँ पे क्या चीज़ है, तो यहाँ पे नरेंद्र मोदी जो प्राइम मिनिस्टर है हमारे, नरेंद्र मोदी जी के ऑफिस से भी कुछ लोग आएंगे गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव जिनसे मीटिंग होगी। एंड उसके बाद यहाँ पे कुछ डिस्कशन होगा लोकल सोर्सिंग ऑफ कंपोनेंट्स, मतलब कहाँ से लोकल सोर्सिंग की जा सकती है। अब यहाँ पे ऑब्वियसली लोकल सोर्सिंग होगा तो इंडिया में ही लोकल सोर्सिंग होगा, मतलब इंडिया के किस जगह से कहाँ क्या मंगाया जा सकता है, कौन सा कंपोनेंट कहाँ से लेना चाहिए, ये सब कुछ। तो इसके अंदर बहुत सारे और पार्टनरशिप्स भी आपको देखने मिलेंगे अगर ये चीज़ होती है तो। मतलब टेस्ला ने बैटरी के लिए किसी और से पार्टनरशिप किया, मान लो, और कोई आ, आ, मतलब मशीन के लिए किसी और कंपनी से पार्टनरशिप कर लिया, तो लगातार आपको पार्टनरशिप होता हुआ दिखेगा। एंड अगर स्मॉल कैप में पार्टनरशिप हुआ तो स्मॉल कैप बहुत ज़्यादा भागेगा। तो ये सब चीज़ें भी है, मतलब सिर्फ अकेला ऐसा नहीं है कि टेस्ला आएगा तो लोग टेस्ला की गाड़ियाँ चलाएंगे और नौकरियाँ मिलेंगी। इसके साथ बहुत सारे और भी डील्स होंगे, बहुत सारे और भी डील साइन होंगे, पार्टनरशिप्स होंगे, एंड उसके वजह से और भी कंपनीज को फ़ायदा होने वाला है जो इंडिया में ईवी से रिलेटेड ईवी से रिलेटेड जो काम करते हैं। सो, आगे बढ़ते हैं। Tesla serious on establishing India production. तो यहाँ पे आपको पता ही, जैसे मैंने कहा, टेस्ला जो है अब सीरियस हो चुकी है इंडिया में अपना जो है प्रोडक्शन करने के लिए। और इनोवेशन बेस्ड मिनिस्टर सेज, अब यहाँ पे देख सकते हो the Elon Musk led US automaker held talks with Indian officials this week on various topics, वही चीज़ लिखी गई है। और किस चीज़ के लिए, including incentives for car and battery manufacturing. तो कार और बैटरी मैन्युफैक्चरिंग के लिए जो है मेन इसका जो है आप कह सकते हो टॉपिक रहेगा। और ये राउटर्स का रिपोर्ट है थर्सडे का, on Tesla looks at a new entering Indian market. तो वही चीज़ है, इंडियन मार्केट में एंटर करने का सोच रही है और करेगी शायद। अब ये चीज़ वही है कि आप कह सकते हो रिपोर्ट बेस्ड ही है, तो कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं है। और एंड आप इसको ऐसा मत मान लो कि ये होने ही वाला है। तो बाकी आगे रीड करते हैं, तो आप आगे रीड करोगे तो आपको पता चल जाएगा। About its plan to establish a manufacturing base in India. और यहाँ पे जो है बाकी ये चीज़ें आप देख सकते हो। There are very serious they are very serious looking at India as a production and innovation base, Rajeev Chandrasekhar ji ने कहा है ये चीज़। <coughs> सॉरी।
बाकी अगर आप नीचे जाओगे तो यहाँ पे ये चीज़ भी रीड कर सकते हो, Tesla propose setting up factory in India to build electric vehicles is also looking at manufacturing EV batteries. तो ये भी चीज़ मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाई दिया था। आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे एक और चीज़ भी देख सकते हो कि government offers auto PLI 2.0 to bring Tesla to India. अब देखो यहाँ पे क्या है, आपको पता है टेस्ला इंडिया ने, मतलब टेस्ला ने बोला था हम इंडिया में आएंगे, लेकिन हम चाइना से मैन्युफैक्चर करेंगे, इंडिया में मैन्युफैक्चर नहीं करेंगे, ये चीज़ आपको पता है। बट यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे जो है टेस्ला इंडिया आने का सोच रही है, मतलब इंडिया में मैन्युफैक्चर होने का सोच रही है। जो गवर्नमेंट ने भी कहा था कि अगर आप इंडिया में मैन्युफैक्चर करोगे तो ठीक है, बाहर से अगर चाइना से मैन्युफैक्चर होकर के इंडिया में इंपोर्ट होगा तो हम नहीं होने देंगे ये चीज़। तो इसी वजह से यहाँ पे जैसे, अ, टेस्ला ने थोड़ा सा आप कह सकते हो, न, मतलब कुछ चेंजेस किए अपने पॉलिसीज़ में, उसी तरह से गवर्नमेंट को भी कुछ चेंजेस करने होंगे तभी होगा। मतलब अगर कोई एक रिजिड बैठा हुआ है और कोई अगर चेंजेस किए जा रहे हैं तो ये सही चीज़ नहीं होती है। तो इसी वजह से गवर्नमेंट ने भी यहाँ पे कुछ पीएलआई स्कीम जो आपको पता है उसमें कुछ चेंज किया हुआ है ताकि टेस्ला इंडिया में आ सके, मतलब कुछ एडवांटेज टेस्ला को मिल सके। अब ऐसा मतलब अगर आप सोचो मैन्युफैक्चरिंग, अ, यही करेगी टेस्ला और उसको कोई प्रॉफिट नहीं होगा अगर, तो फिर तो बेकार है, फिर आना ही क्यों है, है ना। तो ये बिजनेस करने आ रही है तो ऑब्वियसली बिजनेस इसका होना ही चाहिए। एंड यहाँ पे और भी चीज़ें आप रीड कर सकते हो। एंड इससे क्या होगा, अगर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट आएगा तो यहाँ पे ऑब्वियसली एम्प्लॉयमेंट बढ़ेगा एंड ये सब चीज़ें तो होंगी। तो ये सब चीज़ तो हो गई नॉर्मल बात। नॉर्मल बात मतलब, अ, एक लेवल पे बात, इसका नेक्स्ट लेवल भी है। अब यहाँ पे आप ये कह सकते हो, मैं आपको एग्जांपल दे करके बताता हूँ कि अगर ये लेवल 1 है और इसके ऊपर लेवल 2 बना है, ठीक है, कुछ इस तरह का केक टाइप का, एंड अगर यही लेवल डिस्ट्रॉय हो जाए तो ये लेवल रहेगा क्या? ये लेवल तो बिल्कुल डिस्ट्रॉय ही होगा। तो वही चीज़ है, अगर ये जो भी चीज़ मैंने आपको बताया कि टेस्ला का इंडिया में आना, मान लो ये इंडिया है और टेस्ला का इंडिया में आना, अगर ये चीज़ नहीं होता है तो इसके बाद जो मैं आपको न्यूज़ दिखाने वाला हूँ ये भी चीज़ नहीं होने वाला है डेफिनेटली। लेकिन अगर ये चीज़ होता है तो वो चीज़ भी होगा, ठीक है, मतलब इसके ऊपर डिपेंड करता है इसके अगले वाला न्यूज़। तो अगला न्यूज़ क्या है, रिलायंस रिलेटेड न्यूज़ है। अब रिलायंस रिलेटेड क्या न्यूज़ है, रिलेटेड क्या न्यूज़ है, तो यहाँ पे, अ, देख सकते हो Reliance Jio in early stage talks with Tesla for private 5G network. तो आपको पता ही है, अ, लोगों को फा-, मतलब लोगों को नहीं, ऑब्वियसली कंपनीज को प्राइवेट 5G नेटवर्क चाहिए ताकि उनका प्राइवेसी बना रह सके एंड ऑब्वियसली ज़रूरी भी होता है। एंड यहाँ पे देख सकते हो रिलायंस जियो के साथ ये अर्ली स्टेज टॉक्स में, मतलब ऐसा नहीं है कि बातचीत सब होकर के खत्म हो चुकी है अब बस प्राइवेट नेटवर्क देना है, ऐसा नहीं है। अर्ली स्टेज टॉक्स में, स्टॉक्स में मतलब थोड़ा थोड़ा बात होना जस्ट स्टार्ट हुआ है, आप ऐसा समझ सकते हो। बाकी, अ, ये भी चीज़ है, और वही मैंने कहा कि अगर टेस्ला इंडिया में आएगा ही नहीं तो उसको प्राइवेट 5G नेटवर्क की क्या ज़रूरत, तो और ऑब्वियसली, अ, वो क्या ही करेगा लेकर के प्राइवेट 5G नेटवर्क। तो यस, ये भी चीज़ एक है। तो अब यहाँ पे एक चीज़ ये आती है कि आ, क्या हमें रिलायंस में जा कर के इन्वेस्ट करना चाहिए, क्या हमें टेस्ला में जा कर के इन्वेस्ट करना चाहिए क्योंकि टेस्ला इंडिया में आ रहा है और ये वो और वो। तो जो भी चीज़ें आप खुद से देखो, खुद से समझो और खुद से कर सकते हो। आप मतलब मैं कोई रिकमेंडेशन नहीं दूंगा कि आप टेस्ला में जा करके आज ही इन्वेस्ट करो क्योंकि वो इंडिया में आने वाला है। मैं आपको ये भी नहीं कहूँगा कि आप रिलायंस में जाओ अभी इन्वेस्ट करो। मैं आपको ये भी नहीं कहूँगा कि जो आपको जो लगता है कि जो कंपनीज टेस्ला के साथ टाई अप कर सकती है ईवी के लिए, आप उनमें जाकर के अभी इन्वेस्ट कर दो। ये सब मैं कुछ आपसे नहीं कहूँगा। अगर आपको मतलब अगर आपको टेस्ला में इन्वेस्ट करना है ऐसे ही कि आपको कंपनी अच्छी लगती है या फिर आपको कंपनी का जो बिजनेस है, जो फंडामेंटल है, जो टेक्निकल है वो अच्छा लगता है तो आप इन्वेस्ट करो, दैट्स ओके। लेकिन आप एक न्यूज़ पे मतलब जो कि रिपोर्ट है, मतलब मैं ये भी नहीं कह रहा कि परमानेंट मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट करेक्ट न्यूज़ है, ये एक रिपोर्ट है, मतलब ये हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है, एक क्वेश्चन मार्क अभी भी इसमें बना हुआ है। तो इसीलिए जो भी कंफर्म न्यूज़ नहीं है उसके ऊपर कोई भी एक्शन लेना इज़ लाइक आप बहुत ज़्यादा रिस्क ले रहे हो। एंड ऑब्वियसली उसी तरह से रिलायंस में भी वही चीज़ है कि अगर आपको रिलायंस ऐसे अच्छा लगता है, अगर आपको उसका बिजनेस अच्छा लगता है, अगर आपको रिलायंस का जो सेगमेंट है वो सब अच्छा लगता है या फिर जो भी अच्छा लगता है कुछ, तो उस केस में आप जाकर इन्वेस्ट कर सकते हो, न्यूज़ के ऊपर मत जाओ। एंड अभी मैं यही कहूँगा कि पहला स्टेज तो इसका अभी तक क्लियर हुआ ही नहीं है। अगर पहला स्टेज क्लियर होता है फिर हम आगे का कुछ सोच सकते हैं, लेकिन अगर पहला स्टेज ही क्लियर नहीं होता है तो ऑब्वियसली दूसरा स्टेज तो कहाँ है, मतलब आप लेवल वन क्रॉस नहीं कर पाओगे तो लेवल टू कहाँ से आप क्रॉस करोगे। तो वही चीज़ है, बस एंड करते हैं यहाँ पे वीडियो को। अब जो भी चीज़ है आ, होगा अगर अच्छा, मतलब अगर आएगा टेस्ला इंडिया में तो अच्छी बात होगी ये। एंड टेस्ला अगर इंडिया में आएगा तो उनको भी फ़ायदा होगा क्योंकि यहाँ पे मार्केट बहुत बड़ा मार्केट है। आपको पता है यहाँ पे जैसे मैंने कुछ वीडियोस में बताया भी था कि यहाँ पे जो है काफ़ी बढ़ने वाला है जो आ, उसको क्या कहते हैं, हाँ तो पर कैपिटा इनकम जो है, पर कैपिटा इनकम काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज होने वाला है आने वाले पाँच छः सात सालों में। और पर कैपिटा इनकम इंक्रीज होगा तो ऑब्वियसली लोग जो है ज़्यादा गाड़ियाँ खरीदेंगे, ज़्यादा खर्चा करेंगे एंड इससे जो है हमें भी फ़ायदा होने वाला है। एंड खर्चा करेंगे तो कहाँ पे खड़ेंगे लोग, अच्छी अच्छी गाड़ियाँ लेंगे, लोग बड़ी बड़ी गाड़ियाँ लेंगे, तो ऑब्वियसली वो टेस्ला के पास जाएंगे और और भी गाड़ी जो अच्छी गाड़ी बनाते हैं ऑटोमोबाइल सेक्टर या फिर और भी दूसरे दूसरे जगह पे जाएंगे, तो इससे इनको भी फ़ायदा होने वाला है। तो बस गाइज एंड करते हैं यहाँ पे वीडियो को। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताना। बहुत रात हो चुका है, मतलब अभी देख सकते हो ग्यारह बजने वाले हैं एंड वीडियो अपलोड होते होते ग्यारह बज जाएंगे एंड उसके बाद और भी कोई न्यूज़ आएगा तो मैं ट्राई करूंगा कवर करने का, या तो आज या तो फिर कल सुबह। तो एंड करते गाइस यहाँ पे वीडियो को सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन प्रेस कर देना साथ में। जय हिंद and thanks for watching.